परगेट विद आलोक के आनलाइन प्लेट फार्न पर आप सभी प्री विद्ध्यार्थियों का हार्दी कभिनेंदन है मेरे प्यारे विद्ध्यार्थियों रैंकर्स यसाई बैच में मैं पंडी तमरेश भट आप लोगों को अलंकार बीसे पर बात कर रहा हूं जो एक महत्पुरो टापिक है आए जो उसी के क्रम में हम आगे चलते हैं जिस क्रम में मैंने जहां पर आप लोगों को छोड़ा था मैंने आपको शब्द अलंकार के बारे में बताया और शब्द अलंकार के अंतरगत मैं जो बात कर रहा हूं वह अनुप्रास पर किया अनुप्रास के भेद यमक पर किया यमक को डीटेल भी पढ़ा अब आम आते हैं सलेश अलंकार पर आते हैं तो सलेश अलंकार के बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि सलेश अलंकार किसे कहते हैं और सलेश अलंकार किसे बना हुआ है देखें नाम क्या है? स्लेस है नाम ही है स्लेस और ये अलंकार के बारे में आप जानते हैं यानि स्लेस अलंकार हो गया यहाँ पर स्लेस का अर्थ क्या होता है? अलंकार तो जानते हैं तो स्लेस जो है किससे मिलकर के बना है स्लेस जो है यह स्लिष्ट धातु से मिलकर बना है, स्लिष्ट से, स्लिष्ट धातु से मिलकर बना है, यानि यह क्या है, स्लिष्ट क्या है, यह धातु है, स्लिष्ट जो है, धातु है, स्लिष्ट धातु से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है, चिपका हुआ, अर्थ क्या, चिपका हुआ या इसी को कहते हैं आप कहसकते हैं लगा हुआ कहसकते हैं या आप कहते हैं सटा हुआ भी बोल सकते हैं आपकी एक्छा आप जो बोलना चाहें बोल सकते हैं यहां मैं समझाने के लिए आप लोगों को बस इस बात का प्रियोग कर रहा हूं यानि इन सब्दों का प्रियोग कर देखना है इसके पहले थोड़ा समय आपको रिकेप करा दूँ अगर तो इसके पहले मैंने आपको बताया था क्या बताया था कि मैंने जब वरण की बात किया था वरणों की आवरित की बात की थी तो वहाँ पर मैंने बताया था कि यहाँ अनुपरासलंकार है यहाँ वरणों से मिलकर कि किसका निर्माड होता है शब्द का निर्माड होता है और जब सब्द की आवृत्ति होती है यानि सब्द का दुहराव होता है तो वहां पर मैंने आपको यमकालंकार के बारे में मैंने जिक्र किया था यानि यमकालंकार के बारे मैंने बताया था अब यहां सब्द नहीं होगा, शब्द क्या होंगे? एक बार आएंगे, शब्द क्या होगा? एक बार आएगा, लेकिन इसके अर्थ जो होते हैं, यानि इसके जो अर्थ होंगे, वह अलग-अलग होंगे, अर्थ क्या होंगे? अलग-अलग होंगे, तो सब्द एक हो, अर्थ अलग-अलग हों, तो वहाँ पर सलेश अलंकार होगा इसलिए यहाँ पर मैं आपसे कह रहा हूँ कि यह जो सलिष्ट है यानि धातु है इसका अर्थ होता है चिपका हुआ अब यह इस धातु में चिपका हुआ है क्या यानि कोई यहाँ पर माननी जी एक सब्द लिख दिया गया और इस सब्द के अंतरगत क्या है अर्थ चिपके हुए है यानि सब्द जो है एक है लेकिन अर्थ इसके अंतरगत समाहित है अर्थ इसके अंतरगत एक ही नहीं लगा हुआ है बलकि अनेक लगे हुए है तो वहाँ पर क्या हो जाएगा सलेसा लंकार हो जाएगा जिसको आप क्या कह सकते हैं सलेसा लंकार भी कह सकते हैं क्या कह सकते हैं सलेसा लंकार भी कह सकते हैं यानि सलेसा लंकार उसी को हम क्या सलेसा लंकार बोल देंगे तो ये तो हमारा एक परिभासिक सब्द के रूप में अगर हम व्याक्षाइद करें तो याद करने की कोई अवस्कता नहीं है आपको आपको सिर्फ क्या करना है एक बर इसको समझ करके और अपनी परिभासा स्वेम से निश्चित कर लिजे कैसे कि जब एक ही सब्द के अलग अलग अर्थ होते हैं या अन्य अर्थ होते हैं या एक से अधिक अर्थ होते हैं या भिन भिन अर्थ होते हैं तो वहाँ पर कौन सा लंकार होता है सले सा लंकार होता है या सले सा लंकार होता है जो स्लिष्ट धात उसे बना हुआ होता है जिसका अर्थ होता है चिपका हुआ समाहित या लगा हुआ या सटा हुआ चलिए आगे चलते हैं यानि अब क्या करेंगे हम इसके उदाहरण पर बात करते हैं कि क्या है इसके उदाहरण क्या है और उदाहरों से देखेंगे, उदाहरों से हम समझेंगे कि यह सले सलंकार हो रहा है कि नहीं हो रहा है यहाँ पर एक सूचना आपको देनी है, वो सूचना सुन भी लीजिए क्योंकि इसको बाद में दिया जाएगा यानि सूचना जो है, यह है कि आपको मैं RSI यानि Ranker से साइबेच में ही बात कर रहा हूँ और Ranker से साइबेच में मैंने आपको यह भी बताया कि Rank लाने के लिए कुछ ने कुछ जरूर्ट में आपको जो Extra Calculum होगा, उसको करना पड़ेगा थोड़ा से महनत करनी पड़ेगी महनत क्या करनी पड़ेगी, आपको Daily जो है Class के साथ बना रहना पड़ेगा यानि हम लोगों के साथ टार्गेट बिज अलोग के प्लेट हम के साथ आपको प्रति दिन बना रहना पड़ेगा यानि रहना पड़ेगा तो निश्चित तोर पर मानिए बिश्वास करिए कि आप रैंक लाएंगे और यह फलीभूत भी होगा आपको सिर्फ इतना करना है इस इनक्वारी होगी सारी इनक्वारी को फुल्फिल करेंगे अगर कभी दिक्कत होती है ऐसा तो यह जो नीचे नंबर दिये गए हैं इन नंबरों पर आप क्या कर सकते हैं फोन कर सकते हैं फोन करके बात कर सकते हैं ठीक है आई यह चलते हैं अगले हम बिंद पर यानि अपने subject पर चलते हैं जिस पर हम बात कर रहे थे यानि हम slay salankar पर चलते हैं यहाँ पर देखे slay salankar में मैंने आपको यह बताया कि यह slay salankar है इसी को आप slay salankar भी लिख सकते हैं इसमें कोई ऐसी बात नहीं है इसके उदारणों पर मैंने कहा कि अगर slay salankar का नाम लिया जाए तो कोई-कोई ऐसी काब्य हैं कोई-कोई ऐसी पंक्ति हैं कि जिसको अगर नाम न लिया जाए यानि जिसका उद्रत न किया जाए जिसका उदारण न किया जाए तो वह समझे उस salankar के साथ अन्याय होता है तो ऐसे कोई फिक्स हो जाते हैं जो मानस पटल पर बच्पन से ही हमारे रहते हैं तो उसका उलेख करना बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि वहाँ से questions भी पोशते हैं ऐसा नहीं है कि केवल जानना जरूरी है questions भी आते हैं तो ये पंक्ति है बड़ी famous पंक्ति है अब यहाँ पर देखे पहले ही पंक्ति में कहा गया है रहिमन पाणी राखिये याँनी अब आपको अब बताना नहीं है कि ये किसने लिखा है सीधी सी बात है रहीमदास से लिखे होंगे तो रहिमन पाणी राखिये बिन पानी सब सून, पानी गए नूबरे मोती मानुस चून, ऐसा ये कह रहे हैं अब यहाँ देखें, मैंने आपको समझाने के लिए उपर की पंक्ति लेकिन मूलतह जो स्लिष्ट यहाँ पर है, यानि स्ले सलंकार है वह केवल इसी पंक्ति में है, यानि इस पंक्ति में आपके नीचे वाली पंक्ति में ही होता है उपर की पंक्ति लिख दिया जाता है, चूकि आपको समझ में आ जाए तो इसलिए कभी दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता है, केवल इतना भी दे सकता है अब ये कह रहे हैं कि यहाँ पर पानी गए न उबरे रहिंदास जी कहते हैं पानी राखिये बिन पानी सब तून बिना पानी के सब कुछ सुना है लेकिन मेन अर्थ आपको यहां देखना है करें पानी गए न उबरे मोती मानुस चून पानी गए न उबरे उबरे मनें वापस आना यानि निकल जाना पुना दिखाई दे जाना उबरे मोती मानुस चून यह पानी सब्द है अब इस पानी के अर्थ आपको एक पानी सब्द एक है और इसके अर्थ क्या होते हैं अलग-अलग संदर्भों में अलग-अलग हो जाते हैं कह रहे हैं पानी गैन उबरे मोती यानि इस पानी का अर्थ जो होगा मोती के संदर्भ में क्या होगा तो मोती के संदर्व में जो पानी का अर्थ होगा वह क्या होगा चमक होगा पानी का अर्थ मोती के संदर्व में क्या होता है चमक होता है पानी गए नूबरे मोती यानि मोती में जब पानी चला जाता है तो वह पानी पुनह वापस नहीं आता है बलकि वह पानी क्या हो जाता है चमक में परिवर्तित हो जाता है तो पानी गए नूबरे मोती मानुष मानुष के संदर्व में यानि मनुष के संदर्व में मानुष मोती मानुष मनुष के संदर्व में पानी का क्या अर्थ होता है ठीक है यानि मनुष के संदर्व में अगर कहा जाए तो पानी का क्या अर्थ होता है इसको तो यसी पानी का अर्थ, मनुस के संदर्व में क्या होता है, प्रतिष्ठा होता है, प्रतिष्ठा कह लीजिए या आप इज्जत कह लीजिए, ठीक है, इज्जत प्रतिष्ठा आप लोग बोलते हैं, यानि मानुष मनुस के संदर्व में इस पानी का अर्थ क्या होता है, प्रतिष्ठा होता ह अगला कह रहे हैं कि मोती मानुस चून, अगला ये कह रहे हैं कि चून के संदर्व में यानि चूने के संदर्व में पानी का क्या अर्थ होता है? तो चूने के संदर्व में पानी का अर्थ जल होता है या कह लीजिए साधारन पानी ही होता है यानि यह पानी जो है भिन भिन संदर्भों में मोती के संदर्भ में चमक हो जाता है मनुष्य के संदर्भ में प्रतिष्ठा क्योंकि एक बार अगर किसी की पानी अगर कहते हैं कि मेरे पानी चली गए यानि मेरी प्रतिष्ठा चली गई तो पानी एक बार अगर मनुस्य की प्रतिष्ठा चली जाती है इज्जत चली जाती है तो पुनह वापस नहीं आती है आप कितना भी प्रयास कर लें लेकिन वह कलंक लगा रहता है तो एक बार प्रतिष्ठा जाने पर पुनह वापस नहीं आती है पानी गए नूबरे मोती मा उस चून, यानि चून में भी, चूने में भी अगर पानी मिला देते हैं, तो जो पानी जाता है, आप चाहिए पुनह वापस करना, उस पानी को उसी रूप में तो ऐसा संभव नहीं है, जिस प्रकार से आटा में भी क्या करते हैं, अगर पानी को मिलाते हैं, तो आप स्लाथ क्या हो गए भिन भिन हो गए इसलिए यहां पर स्लेसलंकार हुआ है चले आगे चलते हैं यहां पर पर एक है चिर अनुजावे हलदर के बी ऐसा बोल लहे हैं ये बुदारण बोल लहाँ चिर जीवों जोरी जुरे क्यों नसने हैं गमीर चिर जीवो यानि हमेशा से कहते हैं चिरण जीवी जुहाओ ऐसा साधार सब्दों में कहा जाता है जीओं जोड़ी जोड़ी हुई है यानि साथ में है क्यों सनेह गंभीर अगर दो लोग हमेशा से जुड़े हुए हैं साथ साथ रह रहे हैं वारता लाब भी साथ हो रही है सब कुछ साथ में क्रिया कलाब हो रहा है तो क्यों न सनेह गंभीर क्यों सनेह गंभीर नहीं हो जाएगा यानि क्यों उससे लगाव नहीं हो जाएगा यानि ये तो होना ही होना है कि उससे अतिप्रिय यानि उससे आपका लगाव हो जाएगा उससे आपका सने हो जाएगा उससे आपका प्यार हो जाएगा जो हमेशा आपके साथ रहता हो को घटिये ब्रिश्भानुजा यही पर दूसरी पंक्ति में ही आपके सले सोते हैं को घटिये ब्रिश्भानुजा ऐसा भी दे सकता है केवल यही पंक्त ही देगा तभी भी आपके सले सलंकार हो जाते हैं को घट ये ब्रिशभानुजा वे हल धर के बी कह रहे हैं को घट ये ब्रिशभानुजा ब्रिशभानुजा मतलब ब्रिशभानु के बेटी राधा की बात हो रही है यानि ब्रिशभानु की बेटी राजा मने होता है पुत्री यानि यहाँ पर ब्रिशभानु की बेटी ब्रिशभानु की बेटी कौन है? राधा है ब्रिषभान की बेटी यानि एक ब्रिषभान की बेटी राधा दूसरा कह रहे हैं ब्रिषभान की बेटी ब्रिषभ और अनुजा यानि ब्रिषभ की बेहन अनुजा मतलब क्या होता है बहन होता है अनुज मतलब भाई और अनुज मतलब बहन ब्रिशब की बहन ब्रिशब मतलब बैल बैल की बहन तो बैल की बहन क्या होता है गाय होता है यानि शब्द एक है ब्रिशब अनुजा ब्रिशबहान जाय यानि ब्रिशबहान की पुत्री राधा और ब्रिशब की बहन गाय, यानि ब्रिशब मतलब बैल, बैल की बहन गाय, ब्रिशबहानुजा है, इस सब्द के दो अर्थ निखले, आगे कह रहे हैं को घट ये ब्रिशबहानुजा, यानि क्यों नहीं ऐसी घटनाएं हो, ब्रिशबहानुजा ये हैं, वे हलधर के बीर, यानि वे हलधर के बीर ह तो कुबलराम के भाई कौन है कृष्ण है यानि यहां पर एक हलधर के बलराम के भाई कृष्ण है तो कृष्ण और राधा से यहां पर देखेगा कृष्ण और राधा से क्यों इतनी क्यों इतनी सने है यानि गंभीर हो अगर कह रहे हैं यानि ब्रिश्भानुजा यहां पर बोला जा रहा है तो ब्रिश्भान की बेटी राधा है और हलधर बलराम के भाई कृष्ण है यह दोनों साथ साथ रहते हैं तो क्यों नहीं सनेह गंभीर होगा यानि क्यों नहीं लगाओ होगा तो यहां पर एक हलधर का अर्थ क्या हुआ बलराम के भाई कृष्ण दूसरा हलधर का क्या हुआ यानि हल चलाने वाले बीर हलधर हल को धरने वाले हल को चलाने वाले बीर अर्थात अर्थात बैल यानि हल को चलाने वाले बैल तो बैल एगर है तो बैल भी बैल किसके साथ र रह रहा है, तो क्यों नहीं सने होगा, क्यों प्रेम नहीं होगा, क्यों लगाव नहीं होगा, यानि स्वाभविक सी बात है, उसमें आपस में लगाव हो जाएगा, तो यहाँ पर देखे, ब्रिश्भान के दो अर्थ और हलधर के दो अर्थ हो गए हैं, इसलिए यहाँ पर य माया महा ठगनी हम जानी तिरगुन फास लिये कर डोले बोले मधुरी बानी ये जो माया रूपी संसार है वह कितनी ठग है ये हम जानते हैं तिरगुन फास लिये कर डोले तिरगुन का अर्थ होता है तीन गुण तिरगुन का अर्थ क्या होता है तीन गुण होता है अब ये तीन गुण कौन कौन से होते हैं एक गुण यो होता है सत्व का गुण होता है दूसरा जो गुण होता है रज का गुण होता है और तीसरा ज इसको कुछ ऐसे लिख दिया जाए तो यह सही होगा यहां देखें तिर्गुण है और तिर्गुण का जो अर्थ हुआ यहां देखें करें तिर्गुण है तो तिर्गुण का एक अर्थ हुआ तीन गुण क्या हुए तीन गुण और तीन गुण कौन-कौन से हैं तीन गुण कौन कौन से हैं? ये कह रहे हैं कि एक होता है सत्व गुण, ठीक है? एक होता है रज गुण और एक होता है तम गुण, ठीक? अब सत्व गुण को क्या कहते हैं? शतो गुण कहते हैं, क्या कहा जाता है? शतो गुण कहा जाता है, रज गुण को रजो गुण कहा ज जाता है और तमगुण को तमगुण कहा जाता है ध्यान से इस बात को समझेगा तमगुण कहा जाता है एक अर्थ ये हुआ आपके और दूसरा अर्थ हुआ तीन धागों वाली रसी तीन धागों वाली रसी ये एक आपका अर्थ हुआ यहाँ पर बात ये हो रही है कि ये जो तीन धागों वाली रस्सी है तीन गुण हुए तीर गुण के दो अर्थ एक तीन गुण तीर गुण त्रिगुण हो गया और एक तीन धागों वाली रस्सी इसके दो अर्थ हुए पहला चीज ये सले सलंकार हुआ दूसरी बात तीन गुण कहरे कहरे हैं सत्व गुण यानि एक इस पूरे संसार में पूरे काइनात में कौन से गुण वाले हैं सत्व गुण वाले हैं सात्विकता का गुण उनमें समाहित है यानि वो सांत चित रहने वाले हैं हमेंसा सत्य की राह पर चलने वाले हैं यानि उसी में लीन है एक प्रकार से यह कहिए चाहिए कहिए कि सत्यता में लीन यानि इस तोर में परमात्मा में अल्ला में, खुदा में, जीसस में, जिसमें कह लिजे, उसमें क्या है, वो लीन है, यानि सत्य की राह पर चलने वाले हैं, उसे हम कहते हैं, शतोगुण, इस ब्यक्ति की अंतरगा सतोगुण बिराजमान है, चलिए, एक गुण ऐसा हो गया, दूसरा गुण कह रहे हैं, रज गुण कहा जाता है, रजोगुण का अर्थ होता है, राजसिक गुण होता है, यानि राजसिक गुण का मतलब भोग बिलास का गुण होता है, बहुत सी ऐसे लोग होते हैं, कि जो इसी संसार में, हमेसा भोग बिलास की वस्तुव में, हमेसा खोय हुए रहते हैं, तो क्या क वस्तुव में रमा हुआ है तो एक बर्ग ऐसा है जो राजसिक गुण में है एक बर्ग ऐसा है जो शतोगुण में है एक बर्ग ऐसा है एक होता है तमगुण तो तमगुण को तमोगुण कहते हैं यानि एक बर्ग ऐसा है जो तमोगुण में यानि तामसिक प्रवर्तियों मे मार, काट, खाना, पीना ऐसा कुछ, तामसिक प्रवर्थियों में क्या है वो हमेसा उसी में डूबा हुआ है एक बरक ऐसा है, अब यहाँ पर इन तीनों में, यानि शतोगुळ, रजोगुळ और तमोगुळ जो हैं, इन तीनों में मेल नहीं होना चाइए, इन तीनों में एक का कार नहीं होना चाहिए तीनों का मिलन नहीं होना चाहिए क्योंकि सत्व गुणवाला अलग प्रविट्टिका है राजो गुणवाला अलग प्रविट्टिका है और तमो गुणवाला अलग प्रविट्टिका है इन तीनों का कोई मेल नहीं होना चाहिए लेकिन एक है रहे ह तिरगुन फास लिये कर डोले कर मतलब हाथ इस तीनों गुडों में फासा कर लिये कर डोले बोले मधुरी बानी और मधुर मधुर बानियों को बोलते हुए जा रहे हैं यानि इस माया रूपी जो संसार है वह कितनी ठग है कि ये तीनों तीन अस्तर के हैं तीनों अलग अलग हैं लेकिन फिर भी यह माया रूपी संसार में आकर के यह इस से बात कर रहा है यानि यह इस से बात कर रहा है यह इस से कर रहा है यह इस से कर रहा है और यह इस से कर रहा यह माया रूपी संसार है तो कभी यह कह रहा है दूसरा कह रहा है कि 3 धागों वाली रस्ची यहां 3 धागों वाली रस्ची इसका ताद पर यह है कि जो पहले जो है 3 धागे की जो रस्ची होती थी बड़ी मजबूत हुआ करती थी जैसे आप अब तो ऐसा हो गया है कि एक ही धागा आ गया है अब की बात तो नहीं है अब तो बिना धागा का भी हो गया है यह कह लिजे लेकिन पहले सावन चल भी रहा है सावन में जूला पड़ता था सावन के जूलों ने मुझे को बुलाया ऐसा तमाम आपके गाने भी है और सावन यानि सावन के महीने में जूला पड़ता था वो जो जूले होते थे वो तीन धागों की रस्सी यानि मुटे मुटे रस्सा हुआ करते थे और उसी में जूला पड़ता था तो उसमें महिलाएं बीच में बैठती थी और अगल बगल ज जो कुछ लड़कियां हैं या कुछ लड़के हैं वो पेंग मारते थे यानि जूला इधर से उधर खोब उची उची जाता था, तो रस्षा क्या है? वो तीन धागों से बना हुआ रस्षा था, बड़ा मजबूत था और उसी में क्या है? तिरगुन फांसीसी में यानि इस त रुप से वह संगीत का गायन करते हुए वह चली जाती थी, यानि मस्त रहती थी, यानि अब तो सारी परमपराएं लगभग देख रहे हैं, समाप्त हो जा रहे हैं, लेकिन फिर भी अभी ग्रामिण परवेस में कुछ परमपराएं बची हुई हैं, यानि यहां तिर्गुन क सीधी चलते राह जो, रहते शदा निशंक, जो करते विपलो उन्हें हरी करते आतंक, सीधी चलते राह जो, रहते शदा निशंक, यानि जो सीधी राह चलते हैं, वह हमेशा निशिंत रहते हैं, संका रहित रहते हैं, बिना संका के रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं हैं, मैं अ अपना रास्ता पकड़के जा रहा हूँ, ऐसा है कि जो करते हो विपलो उन्हें हरी करते आनंद, अगर जो करते विपलो उन्हें, यानि जो उनको छेड़ते हैं, हरी मतलब होता है भगवान, और हरी मतलब क्या होता है, बंदर, यहां कह रहे हैं कि अगर उनको छेड़ा जाए तो हर करते आतंक अगर कोई सीधी राह चल ला है तो भगवान भी उसको कोई टच नहीं करने वाले हैं अगर सीधी राह नहीं चलेंगे तो इस्वर ये काप बेरूपी संकल्पना है इस्वर कह लीजिए खुदा कह लीजिए ज तो भगवान जो है उन्हें भगवान का उन्हें आतंक यानि डर रहता है हरी करते आतंक यानि यहां पर उन्हें अगर वो गलत काम करते हैं यानि विपलो करते हैं गलत काम करते हैं तो वहां पर क्या होता है उनको भगवान का डर रहता है और अगर वो सीधी नहीं चल लहे जो करते बिपलो उन्हें हर करते आनूं यानि अगर आप बंदर है और बंदर को क्या कर रहे हैं मार रहे हैं वो सीधा आप नहीं जा रहे हैं बंदर को मार रहे हैं बंदर को चिड़ा रहे हैं बंदर को कुछ हर कर रहे हैं तो यहाँ पर हरी के भी दो अर्थ हो जाते हैं, विपलो मतलब गलत काम, विपलो मनब चिठाना या कुछ भी गलत क्रिया बंदर के शाथ करना, इस बंदर के शंदर्म में होता है, ये भगवान के शंदर्म में होता है, तो एक ही सब्द के दो अर्थ हो जाते हैं, इसलिए य चरन धरत किनताकर चितवत चारी ओर सुबरन को खोजट फिरत पिरत कभीय वियचारी चोर बड़ा ही फिमस है बस पूरी पंकति क्या लिख़ें आप लोग जानते हुएं तो चरन धरत वैसे बता दे रहा हूँ, चरन धरत चिंता करत चितवत चारी ओर, चरन को पकड़ता है, चिंता करता हुआ, चितवत मतलब देखना, देखता हुआ, चारी ओर चारो तरब देखता हुआ, चला जाता है, क्या? शुबिरन को खोजत फिरत क्या कभी ब्यभिचारी और चोर यानि यहाँ पर तीनों बात हो रहे है कभी ब्यभिचारी चोर यानि सुबिरन को खोजत फिरत कभी ब्यभिचारी चोर शुविरन मतलब अब यहाँ पर देखे शुविरन का अर्थ भिन भिन रूपों में भिन भिन हो गया है यानि यहाँ पर शुविरन का अर्थ कभी के संदर में शुविरन यानि सुन्दरवर्ण कभी के संदर में क्या हो जाएगा शुन्दरवर्ण का मतलब होता है अच्छर होता है शुन्दरवर्ण का मतलब अच्छर होता है यानि अगर इस कभी को इसलिए चारो तरब देखता है और चरण को पकड़ता है यानि चरण धरत, चिन्ता करत चरण को पकड़ता है ककि सरस्वती के चरण का बंदन करता है, चिन्ता करता हूआ, चारो तरफ देखता हूआ जाता है, कौन ? कभी, कभी जाता है, इसलिए जाता है, चारो तरफ देखता हूआ, कहीं उसको एक सुरम में छहताओं का रण दृश्य दिखाई दे जाए, यानि दृश्यमान हो जाए आप कुछ ऐसी तश्मीरे दीखाई दे जाएं। कमरे में बैठ करके सभी को महसूस कर लेना ऐसा संभव नहीं है यह वास्विक का विधारा नहीं होगी और जो ऐसा काम किया है आप देखेगा वो प्रासंगिक नहीं होता है इसलिए आप हमेशा प्रेम चंद हमेशा प्राशंगिक करेंगे कबीर हमेशा प्रासंगिक करेंगे तुलसी हमेशा प्रशंगेंगे रहे, सूर हमेशा प्रशंगेंगे, यह वस तु विशय को ले करके और उस पर मन्थन करके लिखे हैं, लेकिन आज कल के कभी, अब के कभी खड्योत सम्जहत है करत परकास, आप देख लिजे, शूर शूर मैं तल जिक्र किया होगा, सूर शू तुलसी ससी उडगन के सोदास, अब के कभी खड्योत सम्जहत है करत परकास, यानि जुगनू है, अब के कभी क्या है, खड्योत है, जुगनू, वो जो देखते हैं रात में, जो इसको जलता है, इसको क्या कहा दाता है, भगजुनिया है, भगजुनिया कहा जाता है, जो ज जहता है करत प्रकास, जहां जहां वो रात में बच्चे पकड़ते हैं, जहता है करत प्रकास, कहीं प्रकास होगा, कहीं बंदो जाएगा, अब के कभी कुछ ऐसे ही हैं, क्योंकि अब इलीट वर्ग के कभी हैं, कमरे में बैठ करके और नई-नई रचनाय कर रहे हैं, तो प्रा नहीं लिखी गई हैं, नहीं लिखी जाएंगे, तो कह रहे हैं कि कभी इसलिए बाहर निकलता है, इसलिए चारो तरफ देखता है, कि उसको सुन्दर वरण मिल सकें, यानि कोई दृष्ट मिल सकें, जिससे वो नहीं नहीं काब्यों की रचना कर सकें, शुविरन को खोजत प् पूछेगा, शुविरन का अर्थ होता है, सुन्दर वरण भी होता है, यानि शुन्दर वरण भी होता है, ऐसा भी होता है, दोनों रूपों में इसके अर्थाप निकाल सकते हैं, शुविरन यानि शुन्दर वरण होता है, सुन्दर वरण का मतलब यह हुगा, यहाँ पर वरण का मतलब अक्षर हुआ, लेकिन यहां पर विचार भी कह सकते हैं, यहां सुन्दर वरण की इस्तरी कह लीजिये, या पुरुष कह लीजिये, यह कोई चुकी यहां पर पुरुष प्रधान समास रहा है और हमेशा से वरणन जो होता है यहां आप लोग सुनते होंगे शुन्दर वरण की इस्त्री गौर वरण की इस्त्री हमेशा इस्त्री के संदर में प्रयोग किया जाता है आप दोनों कर सकते हैं सुन्दर वरण की इस्त्री कह लीजे यारी शुन्दरवरण की जो है वह पुरुष कह लीजे शुन्दरवरण का पुरुष कह लीजे जो आप कह लीजे आपकी ख्षा सुबिरन को खोज़त पर कब बेविचारी जो बेविचारी है अगर पुरुष है बेविचारी पुरुष है तो क्या खोजेगा की पूरुस्ट हो जाएगी, यानि बेविचार करने के लिए बेविचार मने जो आचार मतलब नियम उस नियम पर नहीं है यानि उस नियम से हटकर कि कुछ प्रविटियां उसकी गलत हैं, गलत से गलत अर्थ में जाती हैं तो इसलिए बेविचारी चारों तरफ देखता पुरूष है तो, और महिला है तो सुन्दरवन के पुरुष कहा उसको दिखाई दे जाएं, जिससे वो वार्ता लाप करें, और आगे की प्रक्रिया चलें, चलिए आगे चलते हैं, चोर के संदर में शुविरण का प्यार्त होता है? चोर के संदर में शुविरन काथ होता है स्वर्ण होता है चोर के संदर में क्या होता है स्वर्ण होता है चोर इसलिए चारो तरब देखता है और चिंता करता हुआ जाता है कि कहां से उसको स्वर्ण मिल जाए सोना मिल जाए जिससे वह उसको खेश सके उसको पाज सके और लेकर के भाग सके तो सब्द क्या है एक है सुविरन है और इसके भिन भिन अर्थ है इसलिए यहां पर कौन सा अलंकार होगा सलेस अलंकार हो जाएगा यह रहा आपका ऐसे ही मंगन को देत पट देत बार बार है से तमाम आपको उधारन मिल जाएंगे चलिए तो यह रहा आपका सलेस अलंकार ठीक है अब हमारी मुलाकात जो होगी वह नेक्स्ट पार्ट में अगले दिन होगी और इसी शब्द अलंकार के अगले अलंकारों पर हम बात करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद